भैया, क्या जैसे लोग हमें ट्रीट करते हैं, हमें उन्हें वैसे ही ट्रीट करना चाहिए? कोई बदतमीजी कर रहा है, उससे बदतमीजी करें। कोई गाली गलौज कर रहा है, उससे गाली गलौज करें। कोई असभ्य व्यवहार कर रहा है तो उससे असभ्य व्यवहार करें। या अपने आप को मेंटेन करें, हम जैसे हैं वैसे ही बने रहें, हम अपनी तरफ से अच्छा बिहेवियर करें। इसका कोई सोल्यूशन बताओ, क्या करना चाहिए? दोस्तों, एक छोटी सी कहानी सुनाऊंगा। एक बहुत ऊंचा, बहुत बड़ा पेड़ था। उसके आसपास बहुत सारे बच्चे खेल रहे थे और अक्सर खेलते थे। लेकिन परेशानी की बात यह थी कि कोई भी बच्चा चाहते हुए भी उस पेड़ पे नहीं चढ़ पाता था। चढ़ाई थोड़ी सी कठिन थी, पर वो पेड़ इतना बढ़िया था, इतना सुंदर था, ऊपर से इतना कंफर्टेबल था, फल भी थे कि हर बच्चा उस पर चढ़ना चाहता था। एक बच्चे की बॉडी बड़ी एथलेटिक थी, बड़ी फ्लेक्सिबल थी। एक दिन उसने कोशिश करी, कई बार कोशिश करी और आधे पौने घंटे कोशिश करने के बाद उस पेड़ पे किसी तरह चढ़ गया। उसकी खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं रहा। सब बच्चे नीचे खड़े जल रहे थे कि ये कैसे पेड़ पे चढ़ गया, आराम से वहां पे बैठा हुआ था। कुछ देर बाद गांव के बड़े बूढ़े भी वहां पे आने वाले थे, वहां से गुजरने वाले थे। तो वो और भी खुश इसलिए था कि उनको जताएगा कि देखो मैं कितना शक्तिशाली हूँ, कितना फ्लेक्सिबल हूँ, कितना काबिल हूँ। और सब लोग बड़े बूढ़े उसको अप्रिशिएट भी करते, शायद कोई अवार्ड भी दे देते, और बाकी बच्चे इस वजह से जलील हो जाते, इनकॉम्पिटेंट प्रूव हो जाते। तो नीचे खड़े बच्चों को बड़ी जलन हो रही थी, बड़ा बुरा लग रहा था। उनमें से एक बच्चा बड़ा चालाक था। उसने बाकियों को बुलाया, इकट्ठा किया और बोला, मेरे पास एक प्लान है, एक तरीका है कि सब लोगों के आने से पहले इसको नीचे उतरवा दूंगा और दोबारा शायद ये ना चढ़ पाए। फिर उसने अपना प्लान समझाया। उसने कहा, क्यों ना हम इसको गाली गलौज करें, बदतमीजी करें। एक बार ये बह गया, इसको बहुत गुस्सा आ गया तो ये नीचे उतर जाएगा और फिर किसी को पता नहीं चलेगा कि ये पेड़ के ऊपर चढ़ा था। तो सब बच्चों ने उससे गाली गलौज, बदतमीजी करना शुरू कर दिया। पहले कुछ देर वो सुनता रहा, सुनता रहा, फिर उसका दिमाग काबू से बाहर हो गया। वो चिल्लाए, मैं अभी नीचे उतर के तुम्हें बताता हूं। झट से पेड़ से नीचे उतर गया और पत्थर लेके सबके पीछे दौड़ पड़ा। सब बच्चे खिलखिलाते हुए, मुस्कुराते हुए वहां से भाग गए। कुछ देर में बड़े बूढ़े वहां से गुजरे, पेड़ पे कोई भी नहीं था। और उस बच्चे ने जब बाद में सबको बताया, किसी ने उसकी बात का यकीन भी नहीं किया। बाकी बच्चों ने भी मना कर दिया, नहीं चढ़ा था। दोस्तों, इस छोटी सी कहानी से हमें एक मॉरल मिलता है, एक बात समझ में आती है। दोस्तों, जो लोग आपके लेवल पे नहीं पहुंच पाते, आज आप एक लेवल पे खड़े हो, वो लेवल अच्छा है, आपका एक स्टैंडर्ड है। जो लोग आपके लेवल पे नहीं पहुंच पा रहे, क्योंकि ऊंचे लेवल पे पहुंचना मुश्किल होता है, जैसे उस पेड़ पे चढ़ना मुश्किल था, वो लोग आपसे जलेंगे, निश्चिंत जलेंगे और आपको नीचे उतारने की कोशिश करेंगे, क्योंकि वो खुद ऊपर नहीं चढ़ सकते, उनके अंदर इतना दम नहीं है, इतनी पावर नहीं है, इतनी कैपेबिलिटी नहीं है। तो वो प्लान करेंगे कि किसी तरह आपको अपने लेवल पे ले आए, आपसे बदतमीजी करेंगे, आपको नीचे दिखाने की कोशिश करेंगे ताकि आप बहक जाओ, अपना लेवल छोड़ दो, जो लेवल ऑफ रिस्पेक्ट, METURITY आपके अंदर है वो सब त्याग के उनके लेवल पे आ जाओ।
और एक बार आप नीचे उतर गए, उनके लेवल पे आ गए, तो आप उस बच्चे की तरह बन जाओगे जो दोबारा उस पेड़ पे नहीं चढ़ पाया, क्योंकि ऊपर पहुंचना आसान नहीं होता। और एक इमेज बन गई तो बन गई, आपने दुनिया को साक्षात दिखा दिया कि आपका भी लेवल खराब है, नीचा है, तो इमेज को दोबारा बनाना मुश्किल हो जाएगा, बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। तो दोस्तों, अगर आप एक स्टैंडर्ड पे खड़े हो, एक लेवल पे खड़े हो, आपका एक जीवन जीने का तरीका है वो अच्छा है, तो ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप उसको मेंटेन करो। लोग तो आपको नीचा दिखाएंगे, नीचे बुलाना चाहेंगे, तो अपनी जिम्मेदारी उन लोगों को नेगेटिव रिएक्शन देने से पहले ये समझो कि मुझे अपना लेवल मेंटेन करना है, मेरा लेवल हाई है, मुझे उनके लेवल पे नहीं गिरना है। जहां तक अवॉइड कर सकते हो करो। अगर वो बच्चे उसको पत्थर ही मारने लगते, डंडे मारने लगते, तो उसके पास कोई ऑप्शन नहीं रह जाता, फिर उसे नीचे उतरना ही उतरना पड़ता। लेकिन ये एक एक्सट्रीम सिचुएशन होगी, ऐसी सिचुएशन बहुत कम आएगी, क्योंकि उसमें लोग एविडेंटली क्रिमिनल बन जाते हैं। और अक्सर लोग एक नकाब के पीछे काम करते हैं, अच्छे बनते हैं, करते बुरा है। तो ऐसी सिचुएशन नहीं आएगी, आती है तो फिर तो उतरना ही पड़ेगा, कोई बात नहीं, उनको फेस करना पड़ेगा। नहीं आती, वो धीरे धीरे कोशिश कर रहे हैं, आपसे पंगा ले रहे हैं, परेशान कर रहे हैं, तो ये आपके ऊपर है कि आप अपना लेवल मेंटेन करो। दोस्तों, मेरे साथ भी कई बार ऐसे मौके आए, लोगों ने मुझसे झगड़ने की कोशिश की, गंदी बात बोली, पब्लिकली बोली, तो गुस्सा तो बहुत आया, मन करा उससे भी दस गुना ज़्यादा बात बोल लूँ। लेकिन मैंने सोचा इतने सारे लोग हैं, सबके सामने उस इंसान ने गलत बात बोली है, अगर मैं पलट के जवाब दूंगा, उसके लेवल पे जवाब दूंगा, तो सबसे पहले तो मेरा लेवल गिर जाएगा। लोग कहेंगे देखो इसका भी ये लेवल है, ये भी ऐसी बातें कर रहा है, और लोग उसकी करनी को भूल जाएंगे, मेरी करनी को याद रखेंगे, मेरे रिएक्शन को याद रखेंगे, वो इंसान और बच जाएगा। और अगर मैं चुप लगा जाऊं, उस इंसान को इग्नोर कर दूं, मुस्कुरा दूं, तो वो इंसान सबकी नज़रों में भी गिर जाएगा, सब समझ जाएंगे देखो कोशिश कर रहा था उसको गिराने की, उसको परेशान करने की, वो नहीं हुआ, और मेरा लेवल मेंटेन रहेगा। लोग कहेंगे देखो इसका कितना हाई स्टैंडर्ड है, ये इंसान टुच्ची बातों पर ध्यान भी नहीं देता। उम्मीद करता हूं आपको आपका जवाब मिल गया होगा।